आज मैं आपके साथ मिल्क दूद से बना शर्बत जो मोहरम स्पेशल है उसको शेर करने जा रहे हूँ उसके लिए मैं आपे वन फोर्थ किलो यानि पॉव किलो शुगर मैंने इस तरह से बॉल में घोल लिया है उसके बाद हम यहाँ पे छे से साथ ललाची कार्डमम यानि ग्रीन कार्डमम को कूट के रख लेंगे साइड में उसके बाद कते हैं उसके बाद हम 20 ग्राम साथ सोंफ को बडरिक पाउडर करके उस शुगर की सिरप में मिला लेंगे जो हमने सोफ पाउडर दाला था उसको दालने के बाद यह शुगर जो है अच्छे से घुलना जाए पानी में तब तक इसको अच्छे से मिलाएंगे और इसमें जो हमने फ्रेंड्स यूस किया है इलाची और सोफ यह दो आपके बाड़ी को ठंडा करने के लिए यूसफुल है और यह आपके बाड़ी के त्री दोशास वात पित कफ जिसे कहते हैं उसको यह एनर्जी टिक करता है और कंट्रूल करने करके रखता है इसलिए इसको यह भी फाइदा है इसमें यूस करने का उसके बाद हम यहाँ पे 100 ग्राम्स आफ कैश्यू नेट्स काजू ले रहे हैं उसको कवर में ही उसके पैकिट में हम थोड़ा सा कूट कर दालने के लिए कूट रहे हैं या फिर आप इसको बारिक से काट भी सकते हैं ताकि आपके शर्मित में जो है अच्छा लगे बारिक बारिक काट कर दालेंगे तो यहाँ पे हमने वन इंड ओफ लिटर मिल्क लिया है उसमें कमबाइन करके हम डबल करके वन इंड ओफ पानी इसमें आड करेंगे चाहे तो आप थोड़ा सा आप चाहे तो थोड़ा कम पानी आड कर सकते हैं वन लिटर तक पहले आप दूद को बाइल करके थंडा कर लेंगे और फ्रिज में चाहे तो थोड़ा थोड़ी दे आफ इनवर रखके बाद में उसमें बाकी के जो सारे ही उसमें आड करेंगे तो हमने ओवराल से One एंडॉर ओवराल से आप चाहे तो वन लिटर तक पानी इसमें आड कर सकते हैं इसके बाद हम इलाची को कुटी हुई इलाची पहले जो हमने कुट के रखा था उसको अब ये जो वाटर और मिल्क हमने एक इस तरह का पतीले में ले लिया है उसमें हमने अब ये कुटी हुई इलाची को पौडर को आड़ कर देंगे उसके बाद ये जो सोंफ का पौडर हमने शुगर सिरप में आड़ किया था उसको थोड़ा साच से फिर से एक बार मिक्स करके इसको भी उस मिलक के मिक्सचर में शरबत में हम छान कर डाल देंगे अब एक स्ट्र और उसके सिंपल से ड्रायब फूट्स ही डालना रह गया है इसमें ड्रायरीफूट्स बाद में एड़ कर देंगे और इह फिरिज में हाफ से अच्छ आप हम यहां पर जो croya हम बाद कर अब फ्रिज में रखेंगे तो बहुती टेश्ट लगेगा आपको जब पिएंगे तो फ्रेश फ्रेश से ये इसमें इतना टेश्ट नहीं होता है जो फाई हवर्ट के बाद इसको टेश्ट करेंगे तो तब इसमें बहुती अच्छा टेश्ट लगेगा आपको तो साइड़ में हम स्मोखी फ्लेवर इसमें लाने के लिए एक और पतिले को हमने थोड़ा सा स्मोख दे रहे हैं, उल्ठा करके उस पतिले को रखा हुआ थे साइड में और उसमें हम यह जो अच्छे से मिक्स करके शर्बत को उसमें आड़ कर देंगे आप इसको ज़रूर ट्राइक कीजिएगा घर में यह जो शर्बत है आपको इनर्जी देता है आपके बाड़ी को और यह पेट को ठंडा भी करता है बच्छे बड़े सब इसको पी सकते हैं और अब यह हम नेक्ष यह जो हमने स्मोक दिया हुआ था इस पतिले में उसमें यह सारा शर्बत ट्रैंसफर कर रहे हैं यह पे आप बिना स्मोक दिया भी बना शकते हो यह पे आप बिना शमोक दिया ही ऐसे ही इसमें बतिले में डालके रेडी कर सकते हैं मिनिमम फॉर हवर्स के लिए रखेंगे उसके बाद यह तयार होगा सर्फ करने के लिए और यह आप जो शर्बत है वो रेडी हो चुका है इसको आप ग्लास में थंडा थंडा सर्फ करें जरूर ट्राइ कीजिए इस क्रेसिपी को और मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए सबस्क्राइब कर तो फिर मिलती हूं मैं नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिस